Hello friends, आज मैं बनाऊंगी patties, उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी, जिसके लिए मैंने धनिया और प्याज कट करके ले लिया, आलू बॉईल करके 3 आलू है। चलिए बनाते हैं। ऑयल डाल देंगे 2 चम्मच तक। फ्रेंड, इसमें तेल गरम हो गया है, आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे। फ्रेंड, जीरा हो चुका है, चलिए इसमें धनिया डाल देते हैं जो कट करके रखा है। इसमें हरी मिर्च डाल दूंगी अब मैं। इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि भरना है अंदर फीलिंग। गरम मसाला डाल दिए 1 चम्मच में, हल्दी पाउडर डालूंगी 1 चम्मच तक। मसाला डालते समय गैस को सिम पे कर दीजिएगा वरना जल जाएगा। 1 चम्मच जीरा पाउडर, धनिया पाउडर डालेंगे 1 चम्मच तक और लाल मिर्च डालेंगे 1.5 चम्मच तक डालूंगी मैं, और सब मिक्स कर देंगे। इस गरम मसाला तो वैसे भी भुना ही हुआ रहता है, ज़्यादा भुनने की ज़रूरत तो नहीं है, बस थोड़ा सा धनिया पाउडर हो जाए और हल्दी। फिर इसमें आलू मिक्स कर देंगे। फ्रेंड, मसाले हो गए हैं, इसमें आलू डाल देंगे और मिक्स कर देंगे अच्छे से। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार।
आप इसमें चाहे तो पनीर भी डाल सकते हैं, हरी मटर भी डाल सकते हैं, शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, अगर आप जो पसंद करते हैं। मैं अब हरी धनिया डाल दे रही हूँ। फिलिंग्स में जो भी आप पसंद करते हो वो डाल सकते हैं। मैं अभी पोटैटो patties बना रही हूँ इसलिए मैं मिक्स नहीं कर रही हूँ, वरना मिक्स कुछ भी कर सकते हैं इसमें। चलिए ये हो गया है, इसे बंद करते हैं। तो एक बाउल मैदा ले लेंगे, ज़रा सा नमक डाल देंगे और 2 चम्मच तक ऑयल डाल देंगे, आधा चम्मच तक बेकिंग पाउडर डाल देंगे। सब अच्छे से मिक्स करके गूँथ लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसमें पानी मिक्स करेंगे। ये हो गया है, हो गया। चलिए पानी मिक्स करते हैं। इसे अच्छे से गूँथ कर ये हो जाए। ये हो गया है गूँथ कर। चलिए इसे ढक कर रख देते हैं 5 मिनट के लिए। मैदा हो चुका है, अच्छे से फूल गया है। अब मैं इसे बेलूंगी। इसे मैदा लगाकर मैदे की मदद से हम इस तरह से बेल लेंगे।
इसे इस तरह से कर लेंगे। एक दो, सॉरी थोड़ा पतला करना पड़ेगा। ये 4 फोल्ड हो गया। इसे फिर थोड़ा सा मैदा लगा लेंगे और फिर इसे बेलेंगे। इसे इसलिए बेल रहे हैं कि इसमें कई परत आती हैं patties में, आप देखे होंगे। इसे कई परत लानी है। इस तरह से बेलना है इसे, थोड़ा टाइम जाएगा। फ्रेंड इसके अंदर घी लगा लेंगे और हल्का हल्का मैदा छिड़क देंगे और फिर इसको फोल्ड कर देंगे। ये हो गई। और फिर इसे बेल लेंगे। हो गई ना, इसमें 8 परतें अंदर अंदर। बस इसे एक बार और बेलेंगे और घी लगाएंगे। एक बार और बेल कर। घी इसलिए लगा रहे हैं कि जिससे अच्छे से सारी परतें अलग हो जाएं और पतली पतली परतें आएँ इसमें, तब ये ज़्यादा अच्छा लगेगा खाने में और देखने में भी बहुत ही अच्छा बनेगा। इसकी अलग अलग परतें दिखेंगी फिर और एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बनेगी, करारी सी। चलिए ये हो गया है। इसमें फिर से घी लगा देंगे।
मैदा छिड़क देंगे जैसे मैंने बोला था, और इसे कर लेंगे फोल्ड। ये हो गया। अब इसे बेलेंगे ना तो इसी शेप में बेल सकते हैं तो बेलिए, वरना आप गोल भी बेल कर इसे कट कर सकते हैं। बेलकर इसे चाकू की मदद से चार भाग में कट कर लेंगे। ये हो गए हमारे चार। स्क्वायर शेप में कर लेना है। कट करने के बाद अगर आप गोल कट कर बेल रहे हैं तो देखिए आप, मैंने गोल बेला था और उसे स्क्वायर शेप में कर दिया है। पूरा गोल चौकोन नहीं किया था मेरा, हुआ नहीं क्योंकि छोटा है। किचन के प्लेटफॉर्म पे जो लोग करते हैं उनका बराबर हो जाता है। फ्रेंड, इसमें इस तरह से भर लेना है एक एक चम्मच, और इसे कुछ भी ऐसे मैदा पानी कुछ लगाना नहीं है, बस यूं ही ऐसे चिपका देना है। ये देखिए हो गया। और इसे यहाँ पे डिब्बे में मैं रख दे रही हूँ ट्रे में। इसे इस तरह से ट्रायंगल शेप में फोल्ड करना है और बस हाथ से दबा देना इस तरह से। ये हो गया। इसमें हल्का हल्का इस तरह से घी लगा देंगे। घी लगाने से, मैंने ट्रे में भी ऑयल लगा दिया था, ग्रीस कर दिया था, दिखाना भूल गई आप लोगों को। और इस पर इस तरह से लगा देंगे तो इसकी कलर जो है बहुत ही अच्छा आएगा, वरना ये तंदूर की तरह पका हुआ दिखेगा तो अच्छा नहीं दिखेगा, इसलिए घी लगा देना रहता है। घी दूध कुछ भी लगा सकते हैं। मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, रख दे रही हूँ और इसको इसके अंदर रख दे रहे हैं।
चलिए फ्रेंड्स, इसे ढक देते हैं 10 मिनट के लिए, फिर देखते हैं बेक हो गया कि नहीं। फ्रेंड, इसमें बटर लगा दे रही हूँ, इसे मैं माइक्रोवेव में रख दूँगी, माइक्रो में रख के बनाऊँगी। और वो जो है बाकी तो मैंने आपको दिखाई दिया कि कढ़ाई में रखी हूँ, दोनों में बनाऊँगी, ऐसे जल्दी हो जाए क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है। फ्रेंड, मैं इसे माइक्रो में रख दे रही हूँ। फ्रेंड, मैंने इसे 10 मिनट के लिए रख दिया है माइक्रो में। फ्रेंड, ये हो चुका है, चलिए इसे निकाल लेते हैं, देखते हैं इसका क्या है। ओ, ये भी हो गया है, बहुत ही प्यारा दिख रहा है। इसमें हाथ नहीं डालना, गरम गरम बहुत गरम रहता है। और ये माइक्रोवेव वाला है। तो फ्रेंड, ये मेरा बनके तैयार हो गया है। मेरी रेसिपी अगर आपको कैसी लगी ये बताइए कमेंट करके, और मेरी वीडियो को लाइक करिएगा अगर आपको पसंद आए तो, और शेयर करिएगा। Thank you.